हेलो एंड वलकम टू on-line school India for library science एक बार फिर्ट से आप सभी का on-line school इंडिया for library science में जोड़दार स्वागत है कीवें सब्सार्द की 2020 तियारी करने वाले सभी विद्यारतियों को मेरी तरफ से हार्ती सुबकामना है और मैं आपका दोस्त सुमेश सिंग कचावा पुस्त कले अधेक्स जोद्फू सिटी राजिसान से इस डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आपका एक बार फिट से स्वागत करता हो आज हमें एक ऐसर टॉपिक को लेकर आये है जो आपके जनरल पेपर में भी आएगा और आपका सब्जेट में भी आएगा जनरल पेपर कैसे जनरल पेपर का मलब जहाँ पर आपको पता है कि जनरल हिंदी के 15 questions है जनरल इंग्लीज के 15 questions है reasoning के 20 questions है इंडिया जीके के 20 questions है और इसके बाद जो हम बात करते हैं फिर रहले के 10 questions आयेंगे और 10 quest होगे आपके computer के मनलब कुल मिला के आप माल सकते हो के 180 में से 110 नंबर जो है आपके सब्जेट क्या है किते नंबर के हैं 110 नंबर है ठीके दोस्तों तो आज हम बिल्कुल बैसी computer शुरू कर रहे हैं लेकिन सबसे पहले इस क्लास को सुरू करने से पहले जो आपके सामने आपका यह जो सेलेबस दियावा है इस सेलेबस को अच्छी तरीके से पढ़िए क्योंकि जहां तक मैंने सुना है जहां तक मैंने देखा है जहां तक मैंने मैसुस किया है कि 90% जो स्टुडेंट्स है वो कभी भी सेलेबस को एनलेसिस नहीं करते हैं आंकि जिस दिन वहनोंने लदा का सबस्क्राइब हं पार्ट दोस्तों पार्ट ठीट का जो आपने करण父 ऑफड़े का नाम धोस्तों इन्फॉर्मेसट टेखनोलोजी वैसिक और वैसे इसके वह नोगों में बाढा도ा कहते हैं पेहला को मैंसी कंप्यूटर थेखे न हम स्का दो वागा में भी बात सकती बैसी this computer और इस पर गऩर कह लेकिन लेकिन हम हमारा बेसी computer क्या होता है कहां से शुरू होता है क्या क्या आज हम पढ़ने वाले हैं तो आज हम सबसे पहले पढ़ेंगे यूनीट टू कौन से पढ़ेंगे यूनीट टू पहले सबसे पहले पढ़ेंगे कंप्यूटर के बारें पढ़ेंगे कंप्यूटर क्या होता है कंप्यूटर कौन सी भासा से लिया गया है कंप्यूटर कौ कौन है चिकन है कंप्यूटर की डेफिनेशन क्या है कंप्यूटर की परिवासा क्या है उसके बारे में पढ़ेंगे दूसरा हम पढ़ेंगे इंट्रोडेक्शन आप of computer generations का मलब होता है पीडिया कंप्यूटर की जो पीडिया होती है उनके बारें पढ़ेंगे and classification of computers और computers के classification classification का मलब होता है परकार यह कह सकता है types यह चीज़ें हम पढ़ने वाले हैं उसके बाद हम पढ़ेंगे essential components of computer system और computer system के कौन कौन से आउसे components होते हैं उसके बारे में हम चर्चा करेंगे तो आए हम सुरुवात करते हैं जो है basic computer के बारे में बिल्कुल जो है according to syllabus हमें चलना है क्योंकि आपका जो प्रिक्सा के अंदर जो सवाल आएंगे वो syllabus के हिसाब से ही पुछे जाएंगे इसलिए सबसे पहले syllabus को analysis करना आप सिखिए जो विदियाटी इस class को live देख रहे हैं जल्दी से आप एक और comment कीजिए लाइक कीजिए और हमारे इस चैनल को subscribe जुरू कीजिए क्योंकि अब जल्द आज के बाद बहुत सारे important classes है लाइब 26 December 2020 26 December 2022 से हमारे एक के अंदर हम live class भी शुरू करने वाले हैं ठीके दोस्तों सुरूब करते हैं जो बैसे computer के बारे में अब बैसे computer में सबसे पहले हम बात करेंगे computer के बारे में ठीके नविए सबसे पहले सवाल यहीं आपकी दिमाग में आता है computer क्या है जिसको अंग्रेज तीन अदार कौन से होते हैं अगर वास्तों में आप KVS में selection चाहते हो तो आपके तीन selection के अदार है पहला अदार है making handwritten notes पहले जो भी पढ़ा रहा हूं अच्छी तरीके से notes जो है जरूर बनाईए ठीक है notes बनाने के बाद उसके बाद revise again and again बार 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 जो आपने लिखा है उसको बार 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 revision कीजिये जब revision करने के बाद तीसरा जो आदार है आपके सब्लता का giving test online test दीजिए आपको यह पता चलता है कि आपका जो है concept जो भी टॉपिक आपने पढ़ा है उसको वो concept clear हुआ या नहीं हुआ है कौन से topic में से questions ज़्यादा गलत हो रहे है ताकि बाद में उस topic पर analysis करके उस question पर analysis करके वापस उस topic को वापस पढ़िए और दूसरी बार फिर से आप test दीजिए इससे क्या होगा बार बार test देने से आपके जो है confidence level भी बढ़ेगा और exam के अंदर online exam में इस बाद KBS का जो exam होगा हाँ इस class के मादियम से बताना चाहता हूँ KBS का exam जो आपके March last week में होने की संभावना दिया रहना पहले April में लग रहा था लेकिन अभी KBS का departmental exam की date आ चुकी है की विस departmental exam जो exam की date 22 जनवरी आ गई है इसलिए आपके एक्जाम March के महिने में 100 और final हो सकते है जा रखना इसलिए आपको त्यारी करनी है कि आपके exam बस आपको यह पुझे पहले मुझे भी लगता था अपरेल में होगा एक्जाम लेकिन मैं आपको बता दू इस प्लैटफॉर्म के मादियम से मार्च में आपके exam 100% हो जाएंगे इसलिए अभी से आप त्यारी कीजिए जल्दी जल्दी नोट्स बनाएं और को सिस कीजिए कि आपके 15 जनवरी या 10 जनवरी तक पूरा हो जाए ताकि उसके बाद अच्छी त्रह Nine तो के तो कम्पीटर क्या है क्ट्विट्र चाह रचाह सब्लाइगना सब य्क्स अ कॉंप्यूटर को लेतिन लेंग्वेज से लिया गया है और लेतिन लेंग्वेज को कॉंप्यूटर को कंप्यूटर से लिया गया है जिसका होता है घंडा करना करने को अंग्रेजी में क्या कहता है क्या होता दोस्तों काउंट उता है एक साथ सोचने को अंग्रेजी सब्सक्राइब करता है तो कम्पीटर जो अगर हम देखा जाए तो कम्पीटर का मदलब उस डिवाइस से हैं डिवाइस का मलब होता है यंत्र मैं कम्पीटर है क्या कई बार बोलते हैं कम्पीटर क्या है तो अपना मैं सब्सक्राइब कीनए से इंत्र जोर्ण और बुसक्राय और जंत्र चालक गो केघार непोनलब यह आपको ध्यान आपने मादना कम्पीटर जो शब्द है यह लेटिन भास के कम्प्यूटेर सब्से मना है जिसका अच्वता गड़ना करना गड़ना करना योग करना तो चीक है न और इसके बाद एक साथ सोचना और computer एक ऐसी device है इसका मलब वह संगर्णा करता है संगर्णा का मलब होता है computation जानगा सभी तरह की जो गड़ना करता है उसको संगर्णा कहते हैं तो आपका जो यह प्रोडेक्शन इसमें दो क्षेशन बनते हैं पहला है कि computer कौन सी बासा से सब्सक्राइब लिया वा है तो computer लेटिन वासा से लिए गया कौन से सब से computer सबसे लिए गया है तुक्ष्टों इसलिए द्यानगना और दूसरी बात जो विद्यार थे हिंदी मेडियम के हैं उनसे मैं कहना चाहता हूं साथ साथ आप अंगरेजी में कुछ वर्ड को देखिए साथ साथ हिंदी इंगलीज साथ बाई लिंगुल चलेगा न तो आपको सवाल को समझने में बहुत ज़्यादा आसाने रहेगी यह चीज़ आपको दियान में रखना है उसके बाद अगला जो है नोटबर email को उनकी अवदार्णा के बाद कर together का जनक माना जाता है और रखना क्या माना आता हैं थो वह यूप्योटर का जनक वेरीव ईपॉटेंट कोस्टों है चाहल बेबेज मास सिडर सिंडर the father of computer सवाल आता है कहीं बाद प्रिक्सा में कि कंप्यूटर का जनक किसे माना जाता है तो ज्यान रखना दोस्तों कंप्यूटर का जनक किसे माना जाता है चार्ल्स बेबेर्स को माना जाता है और फिर बाद में 1837 में एनलेटिकल इंजन का विस्कार हुआ था तो से पहले इन्होंने जहा रखना इकना 1817 में धींजन यह ज़्यान है यह एनजिकल इंजन क्या होता क्मप्यूटर का 200 तो को तो आपना चार्स सब्सक्राइब के द्वारा इंजिन का विश्कार प्रिक्षा में पूछा जाता है कि इंजन को किसद डिजाइन किया था सवाब आएगा प्रिक्सा के अंदर वह डिजाइन इंजन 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 को किसने डिवाइश जो है डिजाइन किया था तो डिजैन किया था आपके चार्स बेश्ले और चार्स कौन है फादर ऑफ कम्प्रेटर उनको जो एक अब पिता और जाता है यह चीज़ आपको प्रिक्षा में एक सवाल जुरूर पुछा जाता दोस्तों कोई भी प्रिविशन का पेपर उठा के देख लो आप जन्रेशन फाइब जन्रेशन ओप कंप्यूटर की जो पांच पीडिया उसमें से एक सवाल जुरू प्रिक्षा के अंदर पूछा जाता है तो अब है टॉपिक क्या है डवलोपेंट इस्ट्री ऑप कंप्यूटर जन्रेशन और विकास और त्यास त्या रखना तो कंप्यूटर जन्रेशन जन्रेशन का मनलग हि कि उसमें फर्स सन्सक्राइब है व Jackie सका परियोग हुआ था वईरी इंपॉटरेंट है कि सांस्याम्न तो स्वाज़ जैश्ट जन्रेसन में किसका परियोग वाथा वेकिम का परियोग हुआ था और as generation का सशुरूई 1940-1956 दूसरा जो जन्रेशन में very important है कई बार प्रिक्षा के अंदर पुचा जाता है दूसरे जन्रेशन में ध्यान रखना है आपको transistor का परियोग हुआ था देखिए पहले में हुआ था vacuum tube दूसरे में किसका परियोग हुआ दूसरे जन्रेशन में जो है transistor का परियोग हुआ था और कब से कब तक था दूसरे जन्रेशन नाइंटिन फिफ्टी सिक्से नाइंटिन सिक्स्टी त्री उनिस सो चपन से उनिस सो त्रेशन तीसरा बैरी इंपोर्टेंट है दोस्तों वेक्यम ट्यूब का परियोग कौन से जन्रेशन में होता है तो वेक्यम ट्यूब कौन से जन्रेशन में फॉस्ट जन्रेशन में उसके बाद ट्रांजिटर का परियोग कौन से जन्रेशन में होता है तो ट्रांजिटर का ट्रांजिस्टर ट्रांजिस्टर का परियोग जो है आपके second generation में होता है थाड़ आएगा integrated circuit तो integrated circuit का प्रियोग हमेशा द्याद रगना आपके किस में होगा वही तीसरे जो है संस्क्राण में तीसरे generation में होगा तीसरी PD में होगा उसके बाद होता है चौथा में ज्याद रगना है micro processor very important द्याद रगना सवाल आता है micro processor जो है कौन से generation में प्रियोग होगा था द्याद रगना fourth generation में होता और last में होता है artificial intelligence कई बाद प्रिक्षा के अंदर यह सवाल तो करीबन 100 ताइम्स हंड्रेट ताइम्स सवाल को कई प्रिक्षा में पुछा गया था कि artificial intelligence जो वर्तमान में चल रहा है दो जाद दस के बाद तो artificial intelligence का प्रियोग कहां पर होता है फिप्त जनरेशन में फिफ्त जनरेशन में तो इसको याद करने का तरीका पहला जानेगना फिफ्त जनरेशन में आपको वेक्यूम टूब सेकेंड जनरेशन में आपको क्या हो जाएगा टार्जिष्टर तर्ड जनरेशन में आपका जो है इंटेग्रेटेज सर्किट फिफ्त जनरेशन में माइक्रो प्रिसेसर और फिफ्त जनरेशन में क्या हो जाएगा Artificial Intelligence यह ज्यान रखना आपको अच्छी तरीके से याद रखना है ठीक है दोस्तों अब देखें आपको इसको थोड़ा हम बहुत ज्यादा चित्र समझते हैं ठीके रवे इसको हम चित्र से समझते हैं ठीके रवे यह ज्यान रखना जनरेशन और कंप्यूटर कंप्यूटर के पीडिया तो द्यान रखना वेक्यूम टूब क्यासा होता है उसका फोटू देखें आप ताकि आपको अच्छी तरीके समझना आजाए तो फॉर्स जनरेशन जो है फॉर्स जनरेशन में किसका प्रियोग हो आता अभी हमने पढ़ा स्क्राइब इन्टेग्रेशन और और इसके साथ ज्यान रखना मायक्रोब प्रोसेसर का भी प्रियोग हो से जो है जनरेशन में वाता फॉर्ट जनरेशन में एक ज्यान रखना बेसा कहीं बार फुल पूर्प वोडित आती है कि वी एल ए तोम tota即 वे लार्ज स्केल इन्टेगरेशिन टो वी चैनल सी की फुल फॉर्म क्या होती है इसका सबीस होता है तो नहीं करसे हो यांपर क्या है ये बिरफ्ल जायरिंस स्केल इन्टेऺेशिंड और पांचरत didn't पांच और जो जनीर सने सौरिट पांच और जो है तो है यहां पर क्या है बेरी है और यहां पर क्या हो जाएगा अल्ट्रा लाइज स्केल इंटेक्रेशं यू अल्ट्रा लाइज जो है अल्ट्रा लाज स्केल इंटेगरेशन है और फिप्ट एडिशन में ध्यानगना क्या आता है आटि फीशियल इंटेलिजेंस अभी हमने पढ़ा था तो पांच यह भी जानगना आटिफिशियल इंटेलिजेंस का भी प्रियोग होता है तो इन दौनों के फुल फॉर्म तो है आपको याद होने चाहिए कई बार प्रिक्सा में पुछी गई है पहले तो होगी VLSI की फुलफाउं वेरी लाज स्केल इंटेग्रेशन दूसरी फुलफाउं होती है अल्टरा लाज स्केल इंटेग्रेशन तो आपको बढ़िया द्रॉइंग बनाके सिखा दिया था कि आपको अराम से याद रहे कि किस परकार से यह पुझा जाता है चाहिए दोस्तों तो कहने का मनलब यह बैसिक कम्पिटर हैं बिल्कुल अपन को पढ़ना क्योंकि जनरल पेपर में भी दस कुशन कम्पिटर लिटरेस्टी के आएंगे और सब्जेट में भी आएंगे इसलिए कंपिटर को पढ़ना बहुत ज़्यादा जरूरी है दोनों को मिलाकर 20 कुशन तो कंपिटर के आएं कम्पिटर के आएंगे ऑई क्नुटे के बारे बहुत डिटेल से पढ़ता है क्या आपका जो एक doc érenceरूर ने जादेजिए आपकर जो सेन फिर्स यर सन्रां सलने है इन्यशनैं का प्रियूग हूं था वेक्युव टूब्ट का परियोग की अग्षी का परियोग हुआ था मसीनि-वासा मसीनि-वाथ किसका परियोग हुआ था मसीनि-वाथ का परियोग 1st generation में हुआ था इसके बात Second generation में 1956 से 1963 and Second generation जो एंदर पुचा जाता है दोस्तों कि मसीन लें लैंगवेज किस पे होता हैій आपके फर्स्ट जनरीरिशन बे और कई जा दाए वह आपके सेकिंड जन्राइशन के अंदर होता है फिर भात कहते हैं थर्ड जन्राइशन की है सब्सक्राइब परिपत कि एक इक इक अर्यों कैने के मंलाब होता है कि मसिनी कोहता है फिर्स्ट जेनरेशन में दूसरा असेम्बली लेंगवेज जो लो लेवल होती है जुफ बुरीओ पर्यों होता एंट्र क्सक्रा पुसकल होता हैं प्री ₹ याद रखना वी एल एस आई इसकी फुल फर्म क्या होती है दोस्तों वेरी लार्ज स्केल इंटेग्रेशन दा रखना यहां पर पीछे वर्ड याद रखना इंटे ग्रेशन तो फोर्ड जन्रेसन वे VLSI circuit का प्रियोग होता है तो एक तो सवाल आएगा कि VLSI circuit का प्रियोग कौन से generation में होता है कि fourth generation में दूसरे सवाल बनेगा है कि इसकी full form क्या होती है तो very large scale integration और उसके बाद जैसे micro processor तो micro processor भी कौन से generation में प्रियोग होता जहां रखना आपके fourth generation में non procedural high level language such as object oriented language और द्रेटन फोट में object oriented language का प्रियोग क्या कहा था किसका प्रियोग क्या गया था भे object oriented language का प्रियोग वाद जो high level से जो high level language ही होती है लेकिन language का प्रकार है जब हम language पढ़ेंगे तो उसके के बारे पूरा object oriented language कि है तो उसके बारे में चर्टा करेंगे तो fourth edition में तीन सवाल बनेगे के micro processor का प्रियोक हुआ के fourth edition में VLSI का circuit का प्रियोक हुआ के fourth edition में और अगला सवाल बनेगा के VLSI की full-form क्या होती है very large scale integration जहां होती फुल फूर्म वैरी लाज सतील इंटेग्रेसिंक इसकी फुल-फॉर्ब होती है पिर होता है यह लिए फिर फिर्फ जन्रेशन क्या होती है फिर फिर्ट घेर सन्डेस्फ जो उन्ह काइब सर भी कई जगा 210 भी दियावाइं तो फिल्न अगने दोस्तो आट इसे बिचिन को पर्योग कि होता है वे फिट चर्ण में होता है किसमी ऑता है फिफ्ट जनरेशन में और यहां पर ध्यार ने इंटेग्रेशन टेखनोलची लोजिक प्रोग्राम जो लोजिक प्रोग्राम से समझेत रखती है तो सवाल लिया है कि अंदर कि आठीफिजन इंटेलिजेंस, का पुरियों कौन से जन्रेसिन में होता हैं, तो आपका आज़सूर होगा सब्सक्राइब कई सब्सक्राइब ऑगा वागत दोस्तों को याद रखनी है तो इसी फरकार से अभी हमने जो है प्रिक्षा के अंदर सवाल पूछे जाते हैं इसलिए आपको हर जंडरेशन के अंदर क्या क्या आया है क्या क्या दिया गया है अच्छी तरीके से आपको ध्यान में रखनी है ठीक है दोस्तों भी तो एपको धिरक्या के अंदर सवाल पूचा जाता है है वेरीूमोटेंट है और कम वर्ड कंप्यूटर लिक टेक्रस्टी जी को कब से बना जा रहा है सिस्ट फू तूट फैस्ट को बनाए जा रहा है वैरी वैरी इंपोर्टेंट है दोस्तों यह चीज़़ आपको ध्यार में तकनी है ठीक है अब हम बात करते हैं कि कई बार ये सवाल पुझा जाता है कि first electronic computer कौन सा था कई बात सवाल पुझा जाता है अगर आप computer शुरुवात करते हो पड़ना तो आपके मन में ये सवाल कई बार पूचा भी जाता है कि first electronic computer इस दुनिया में पहला जो है electronic computer का उलसा था तो ध्यार रखना पहला electronic computer का नाम था इन्याक क्या नाम था दोस्तों इन्याक नाम था ध्यार रखना अब इन्याक की full form याद रखना आपको दोस्तों Electronic Numerical Integrator and Computer ज्यान रखना इन्जान एकी Full Form का नाम क्या है Electronic Numerical Integrator and Computer इंटेग्रेटर आयेगा यहाँ पर कहीं बार option में Integration भी धेज़े, integrated भी देज़े, तो बच्चे Full Form में यहाँ पर बहुत देजा प्रिक्षा के अंदर ऑप्षन में एक उप्षन में जाएंगे इंटेग्रेटेड तो आपको ध्यान अगना इंटेग्रेटर आएगा और पेंसिल्वेनिया विश्व विद्याले के मूर स्कूल अप्ष एलक्ट्रोनिक इंजिरिंग में जॉन मोचली दो व्यक्ति का नाम ध् जे प्रेस पर एकट द्वारा निर्मित क्या गया था तो वेरी इंपोर्टेंट दोस्तों बिल्ट बाइक बिल्ट बाइक का मलब हता निर्माण करना जो यह फर्स्ट इलक्ट्रोनिक कंप्यूटर है जिसका नाम क्या है दोस्तों इन्यार इसकी फुल फॉर्ब आपको खना सक्तित करेंक पर एक बाइक के अस बाइक पर फॉर्ट्रrü फॉर्ट्र अनर नाम स्काइब दम बाइक इन्जेश जोन अचली और जे पर एकट नामक वेकटींग है मिलकर पहला ईल्ट्रोनीक कंप्पूटर का इसका क्या था दोस्तों एक सवाल और ऐसा भी आता है कि पहला विवसyi कंप्पूटर क्या था क्या होता है जो कबोल जो residence 평今日 टो CMT कोहलों से लिसार्थ कोंपिटर क्या था तो द्यार ता है विलक्त्रों कॉंपूटरों नाव इससरों क्या थैब यख़ ग्लिए इंडीग की फुल फॉर्म क्या होती धोस्तो फॉल अयुमियक की सेनल Yang यह इंपोर्टन है दोस्तों त्यार रगना अगर पुचा जाए कि फर्स्ट जो है कॉवार्सिल पूप्पूटर तो नाम आयाएगा यूणिवेक इसके फुल फॉर्म क्या होती है इनिविर्सल आपमेटिक कंप्यूटर होती है और इसका निरमाण क्या गया बिल्ट मतलब क् जॉन एकस्ट और जॉन डबलू मौशरी वो दौनों विखती जहाने रगतге और जॉन डबलू मौशरी द्वारा निर्मित क्या गया उनीस सो 22 कम निर्मित क्या गया था 1952 के अंदर जो है 1st commercial computer यूनिवेक का निर्मार 1952 में दो वेक्तियों के द्वारा जिसका नाम है जॉन एकर्ट और दूसरा है जॉन डबलू मोसली के द्वारा क्या गया था और यूनिवेक की फुल फॉर्म काहीं बाप रिक्साम पुछी जाती है इनिवर्सल आटोमेटिक कम्प्यूटर अब हम बात करते हैं कम्प्यूटर के परकार ज्यारी इंपोटेंट गश्चन है जो भी इस क्लास को देख रहे हैं मैं आपको बिल्कुल बैसिक चिज़े पढ़ा रहा हूं कम्प्यूटर की और इसके बाद इस क्लास के बाद और भी कम्प्यूटर की क्लास आएगी आपके य सब्सक्राइब तो मार्केट में जाओ सिक्स रजिस्टर लेकर आजाओ हर एक रजिस्टर को जो है पार्ट वाइस बाढ़ दो आप पहला है पार्ट फाउंडर सुनोब लाइब इस हैं दूसरा है आपके नॉलेज और्गरेजेशन तीसरा इनफॉर्मेशन चाग्लोजी चौता मैनेजमेंट पाच और एफ्रेंस सर्विस चटा है यूजर एज्जुकेशन तो क्याने के मलब हर एक को अलग लग बाट दो ताकि जब नोट सिस्टेमेटिक डंग से बन जाएंगे तो आप भी किया है इस सिस्टेमेटिक डंग से जो है नोट्स बनाएं आप ताकि सिस्टेमेटिक डंग से बनेंगे तो आप सिस्टेमेटिक डंग से त्यारे कर पाएंगे क्योंकि आपके द्वारा लिखा गया ठीक है ना और एक चीज़ मैं आपको इस क्लास के माधिम से कहना चाहता हूं कुछ बच्चे कहते हैं कि सर हमें पी पिडिएप आपको डाउनलोड नहीं की जा सकती हमने हमारे प्लोड के उससें इस्ट्रेक्शन में लिख दिया कि पीडिएप डौनलोड नहीं कर सकते हैं आपनी पाफोटीफे ले देते आपको पता है आचम में एक हया चला जाता है क्योंकि चार साल की जो मैने चार साल सो मैने इस्ट्रगल किया लाइबरी साइंस में वह आपको जो कंटेंट है वह डायरेट आपको ऑनलाइन इसकूल इंडिया एप के माध्यम से आपको पहुंचा जा रहा ताकि आपको इदर उदर नहीं जाना पड़े चीक है और टेस्स ज बात करते हैं कैös जैसा की झांते हैं कि एक कि इलक्त्रणिक डिवाइस है важно से नूप्यार द्रड़ इंडिया घंका हैं ऐसक तो पहला कौन सा कंप्यूटर होता है एनलोग कंप्यूटर दूसरा कौन सा होता है डिजिटल कंप्यूटर और तीसरा कौन सा होता है हाइब्रिट कंप्यूटर तो पहला कंप्यूटर हो गया डिजिटल कंप्यूटर तो पहला कंप्यूटर हो गया डिजिटल कंप्यूटर तो द अब एन लोग कंप्यूटर क्या होता है इसके बारा में जानते हैं इसकी परिभास से क्या है अच्छी तरह के से समझेया के वे वह इनलोग कंप्यूटर किसकी मात्रा को भी बोतिक मात्रा का मतलब क्या होता है दोस्तों फिजिकल क्वांटिटीज जैसे दाब है जैसे टापमान है टेंपरेचर लंबाई है इसको वैक करते हैं और वेरी इंपोर्टेंट है दोस्तों कई बार प्रिक्साइब के अंदर प्रिश्टा के अंदर पुछा जाता है कि वोल्ट मीटर और बेरो मीटर किसके एक्जाम्पल होता है तो इसका एक्जाम्पल मुम फिटर सब्सक्राइब करनावियो Ward 10 प सुमिलते पर प्रकेंचा मीटर कर क्या देविटल सब्सक्राइब वो किसका उज़रण होता है एनलोग कमप्यूटर तो ज timelinesygen मोग टोटा है इस PY ऐसे ज़िए फार्ण बने लूग कम्प्यूटर आप सब्सक्राइब में अलगो वे इस परकार के computer जिसमें analog computer और digital computer दोनों के गुड़ मोजुत होते हैं उसको क्या कहते हैं भई hybrid computer कहते हैं तो hybrid computer में जाना analog computer के भी qualities होगी और digital computer की भी qualities होती वह होता hybrid ये का पी सक्सम computer होता है और इसका प्रियों विशिष्ट कार्यों जैसे के मोशन समन्ति जानकरी यहूं वो समण्धीर है वह मिलती है फढय हो है अन्त्रिक स्विझ्ञान सम nur की ारिकियां संञे कार्यों के लिकिन ज इस पेस जन्ता किसका प्रियोग होता है कंप्यूटर का प्रियोग होता है तो हाइब्रीट कंप्यूटर का प्रियोग होता है तो हाइब्रीट कंप्यूटर का परिवास यह है कि ऐसी जो ऐसा जिसमें एनलोग कंपीटर और डिजिटल कंपीटर के गुड़ मौझूद होता है और यह हमेसा जानकरी होता है तीसरा जो हम बात करते हैं डिजिटल कंप्यूटर वे कंप्यूटर जो अंकों की घंड़ना करते हैं डिजिटल कंपूटर क्या लाटता है अंकों का 변ल क्या होता है दोस्तों न IPत नंबर जो एंड़ना करते हैं वह क्या दो है डिजिटल कंप्यूटर के लतैं और डिजिटल कंपीटर दों को बनलब zero और एक याद कना की पतनी पर हादारिट होते हैं लिएfolg इंपोर्टेटल इंपूर्टन जिडिडाल कम्पूर्टर होता है जोमें सार्ठा दोंक जिसका नाम फर बिकींगिंटी के जिरो सकत farmers होता है और इसका अच्छा त्हुंता है वह होता है डीजिटल गडि जो भी डीजिटल गड़ी होती है इसका अच्छा उधारण होसकता है इसके गती तिवरों गढ़ना है परतिस सेकेंडर कर सकता है यह जो घड़नाय है करोडों घड़नाय जो आंपर 30 सेकेड कर सकता है और अधुनी कंप्यूटर कंप्यूटर में दूर्धारी पतते हैं बाइंडरी सिस्ट्रम का परियोग किया जाता है में अभी बताया था दोस्तों आज के लातों नहीं डिजितल कम्प्युटर में जयता है उसके बाद करते आपके बारे में आकार हैं उस समतां के अधाव पडिजिटल कंप्यूटर को चार भागों Meg mim insbesondere मला डिजिटेल कंप्यूटर को भी उनके जो साइज़ है उनके जो तो द्यान का देगना आपको इसे विए माइक्रो कंप्यूटर दूसरा हो गया मिनी कंप्यूटर तीस्रा हो गया मैन फ्रेम computer और चवता हो गया आपके super computer परला कोशсь आ हो गया micro computer ठीक एथा दोसतों दूसरा हो गया meille computer wen Called digital computer को चार वाहा गया है ठीके दोस्तों यह चीज़ जाएंर नहीं computer तीन परकार होगे इन ओज डीजिटल और हाइब्रीड और डीजिटल को चार बागों में माटा गया है ठीक है दोस्तों अब जो है डिजिटल को चार बागों माटा गया सब्सक्राइब लेकिन अभी तक जो हमने बैसी कंप्यूटर शुरू किया था उसे रिलेटेट कुछ सवाल जो हम करके देखते हैं पहला जो सवाल में सब्सक्राइब कंप्यूटर से लिया गया है दा टर्म कंप्यूटर इस डिराइड फ्रॉं तो कंप्यूटर जो सब्द है यह कौन सी बासा से लिया गया है और वह सब्द कंप्यूटर सब्सक्राइब सब ofere you know computer सबसे बंढ़ा है यह चीज्ण आपको कि दियाद मेंरे रख है कि दो स्रहात मने इस ने डीजाइन क्या था शूंग डिजाइन अनलिटिकल इंगल इंजन का जो है डिजाइन किसके चाहर लिए यह त्न कह था कि ऐसे चीज ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है यहे एक हम पूरवज मना जानाता है क्या था 1887 कं किया था के तीसरी पीटी के का जो तीसरा चरण है जो इसमें पांस जनरेसे ने यह फिर्स सेगीं धाइगन गलता है उनिजन फेज तो न है पहला तो यह होगए दूसरा यह हो गया स्वरी थेशन जो है यह हो तर्फ को ये चलेगा के उनिसोर्ट चरली से चपन आदि दूसरे बद चाली से से उसकैंव कुह तो तेसरा जो जनरेश नहें यह चलेगा आपके 1964 से 1931 से किसे होगे मैं 1931 से हो जाएगा ज्यान लगना यह चीज़ आपको ध्यान लगना फर्स्ट सेकिन और थर्ड अग्ला कुछ ने पर्तम पिटी के कंप्यूटर का पर्योग किया गया था ठेकर वैं फॉर्स्ट जन्रेशन पर्तम पिटी के और उसके साथ दोसरा कौन सावें मैंने टिक ग्रप क्योंकि वैक्यूटर किसी में है नहीं तो कंफ्यूज होने की जरूत नहीं आपको तो फॉर्स्ट जन्रेशन में द्यान रखना वेक्यूटर का परियोग हुआ है और मैंने ट्रम का परियोग अगर लेंग्वेज कि उसके बाद हम बात करता है ट्रांजिकर का प्रियोग की जरूर में बरियोग होता है और जबकि फॉर्स जन्रेशन में वेक्यूम तुब का परियोग होता है अगला कुस्ते पर्थम पिडी के और कौन से है विगानुटर की लिवगां is the first generation of computer पर्थब्ड की computer होते हैं इन्यार कोंसे उता में इन्यार केंथ में इन्यार होता है इन्यार होता है को है कर्तिरिन डूदधी बता मलब口 आर्टी फीशल इंट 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 इंस जो है कॉन से एडिशेंट से सब्ढ़ सब्सक्रिक्षर का इस होता है ना अल्टरा एल कल गॉत अट्रा और अल्ट्रा लार्ज S S का मलब अल्ट्रा वेरी लार्ज सकेल और आई का मलब होता है integration क्या होता दोस्तों, integration दिया रखना, Ultra large scale integration यह ओता है यह होता है आप के 5th अडिशन वे और 4th addition होता gw VLSC, very large scale integration होता दिया रखना, वे के कम्पूटर की कितनी화 courteggaja है, तो के बता हैं कम्पूटर की 5 फीदिया होती है, वर्स्ट सेकेंड थर्ड प्रट अगला कुश्व लेता हैं दोस्तों मैंत कुश्व जिसका नाम इस साल का सव्झार्ट होता है मलब इन्या स्टेट्स फोर इन्या की फुल फ़र्म ऑप स्य थे मताया था यह पर बहुत ज़्दा इसका अंसर यह electronic numerical यहां पर बहुत ज़ादा confusion होते हैं ज्या रगना इंते ग्रेटर होगा वह option में integration भी होगा integrated होगा and यहां पर ज्याद रगना आपको computer कर देना क्या करदेना आभए computer कर देना ढoths and computer ज्याद होगा चीद कर दोस्तों तो इन्याई की फुल्पम क्या होती है electronic numerical integrator and computer यह option आपको क्या होगा सही होगा उसके बाद last और final question है VLSI तो VLSI की फुल्पम क्या होती है very large scale integration क्या फुल्पम होती है करते फैसे वह खालता हैं क्वा आप्सभी मेरे साथ रहे और शार्फ में लाक्तमने आदे से क्यावरा हूं मैंक्तर स्टीक त्याएं किताबों से पढ़ रहें अच्छी बात है लेकिन वह जल्दी से जल्दी टाइम निकालकर आप नोट्स बनाएं ताकि एक ही जगह पर आपको सब कुछ लिख सके लेकिन ऑलनाइन इसकुल इंडिया के ऐसा प्लेटवर्म में आपको इदर उदर भागने की जरूत नहीं है एक प्लेटी और इंग्लिस बाइलिंग्वल में भी मैटर मिल जाएगा और सबसे इंपोटेंट है 5000 कुष्चंस 5000 कुष्चंस जो आपको मिल जाएंगे इसरी के अंदर हमारी टेस्स शुरू हो चुकी है 21st नौवंबर से शुरू हो चुकी है जो आपके जब तक एक्जाम नही के वे ताकि आप अच्छी तरीके से समझ सकें तो आप सभी विद्यार्ट दस्य निवितन है लास्ट पर जाते वहे हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइब करने के बाद कमेंट जरू कीजिए ताकि आपके कमेंट मुझे मोटिवेट करता है इंस्प स्क्राइब करने के अंदर तेकि न उस पर आप जो है बिल्कुल बात कर सकते हैं और हमारे जो नंबर है जो है नंबर है इसको आप जो है लिख लीजिए एट नाइन फॉर नाइन डबल नाइन डबल नाइन टू त्री शिक्स वन यह मेरे नंबर है आप कभी भी इस पर नहीं है तो यह मेरे नंबर है इस नंबर पर आप कभी भी जो है बाख कर सकते हैं यह सिक्स है ध्यान डबना सिक्स वन ठीक है दोस्तों थैंक यू वेरी मुट्ट